नमस्कार आदाब कबजा जमा लेता है और कोयल चिडियों के घोस्ते छीन लेती है और शेर भेडियों की गुफाएं लेकिन इनसान धरती का वो प्राणी है जो भाई चारे की बात तो करता है लेकिन जब उसके अंदर का जानवर जाकता है तो पूरी प्रकृति का अस्तित्व खत्रे में आ जा की बाया जा जानवर खत्रे में अगता है प्रिम्ह करना प्रMiब आर Σ करना एक vérit आर जैंग प्र keyboards प्रेफ एक प्रेफ टेड़ कर दो आपके जरोगा जरोगा कुछा जरोगा कि अब्सक्राइब नहां। 16 जुलाई 2016 को ये केस 12 वर्षी अनंद की किड्नैपिंग से शुरू हुआ था लेकिन इस किड्नैपिंग से पहले एक लड़की की हत्या को भी अन्जाम दिया गया था क्या उस हत्या का कनेक्शन इस किड्नैपिंग से भी जुड़ा था है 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 था थे जब हमने स्लास को देखा तो इसके ओपर एक भी कपड़ा ने था फिर मैंने सको पर चदर डाल दिया को नहीं है को जानता है इसको नहीं साब यह लड़की हमारे गाओं की तो नहीं लगती पता नि कौन इसको यहां पर मार्क के फेक के चला गया वाग मारे सगड़न ना अटवाई तुन को मल चेक कर सर्थ बॉड़ी में मामूली खरोच के अलावा कोई भी मेजर एक्स्टरनल इंजूरी के मार्क्स नहीं है शायद इसके साथ रेप हुआ है पाटिल इसके बॉड़ी पर जो रेच चिपकी है यहां के मिट्टी से काफी अलग है शायद इसे कई और जगे मार कर यहां डंब कर दिया गया हो एक काम करो बॉड़ी को पोस्माटम के लिए भेज दो और आसपास के गाउं में पूछताच करो शायद इसकी पेच्चा नो सके सर्व सर मेरा बेटा मिलतो जाएगा ना सर चोटा साय सर वो हम अपनी तरब से पूरी कोशिश करेंगे जैसे आपका बेटा अनज जिस वीडियो पालर में गया ता उसका नाम क्या है एवन वीडियो पालर और आपका अगर काहप है जि महातरी निगर शिरके वीडियो पालर से इनके घर तक के रास्ते में पता करो कह जो पूछताच कर जो, जो, जो... अनंत के साथ क्या होने वाला था ये राज अनंत की खोच के हर पढ़ाव पर इस केस को और भी उलचाने वाला था फिलाल अनन्त की तलाश शुरुवाती दौर में थी और रत्नागिरी पुलिस उस तक पहुँचने के सिरे ढूंड रही थी वहीं जैगर गाउं की पुलिस और सज्यात लाश की पहचान में जुटी थी जिसका संबंध जल्द ही एक नामी शक्सियत से जुड़ने वाला था साहब ये लड़की तो वल्लब माने की छोटी बेटी जिसी दिखती है वल्लब माने? ये वल्लब माने कौन है? साहब कृष्णा नदी के पास जो मावना गाउं पड़ता है उसका सरपंच है वल्लब माने है अरे पत्रकार साहब प्रकृती का हनन तो सबसे अज़ा शेरी लोग करते हैं और पिर साल में एक बार परियावरन दिवस बना कर दिखावा करते हैं कि प्रकृती की कितनी चिंता है उनको पर वल्लब जी आपने अपने गाउं के प्रकृतिक संसा दोनों के लिए क्या किया अभी आपके गाउं के नदी देख लीजे आपने की पहली मुलाकात इनी सवालों से शुरू हुई और इसी बीच रतना गिरी पुलिस को अनन्त के किड्नैपिंग से जुड़ी एक स्ट्रॉंग लीड मिली सर्थ अनन्त किड्नैप हुआ है वीडियो पारलर से थोड़ा आगे एक सीसी टीवी कैमरे में किड्नैपर्स कैप्चर हुआ है प्ले करो अटो का नंबर छुपाने के लिए परपस जी नंबर प्लेट पर कीचर डाला है शिर्गे जिस वक्त अनन्त की किड्नैपिंग हुई उस टाइम से आसपास के हर सिग्नल के सीचीडी भी चेक करो शेय दिन तक पहुचने में कोई लीड मिले आटो स्टेंड सिग्नल टोल नाका कार पार्किंग रेबे पार्किंग सब पे पूशताच करो पदा करो इन लगों के खिलाफ कोई क्रेमिल रिकॉर्डों तो नहीं ओगे सर्थ अनन्त को किड्नैप करने वाले यह तीन चेहरे इस केस में 5 गुना से जधा चेहरों की फेरिश चोड़ने वाली थे लेकिन अनंत की तलाश फिलाल इन तीन चेहरों की पहचान परने पर थी वहीं वल्लब बाने को उस अज्यात लाश की शिनाफ्त के लिए शवग्रे लाया गया देखे सब पहले तो यह बताए कि किस बेवकूफ ने आपको खाया कि यह मेरी बेटी थी तो यह आपकी बेटी नहीं है ठीए फोट देखते हैं मैंने कह दिया थे कि यह मेरी बेटी पूरवा नहीं है आपके कहने पर यहाँ चलाया और फिर भी आप दो साल पहले मेरी बेटी किसी लड़के के साथ में भाग गई थी चलो मान लिए आपकी बात लेकिन पूर्वा अब कहां पर है उसका फोन नंबर पता कुछ तो मालूम होगा आपको जब वो भागी थी तब उसका फोन बन था उसके बाद वो कहां गई, क्यों गई, किसके साथ गई इसका मुझे कुछ पता नहीं अगर आपको मेरी बात पर भरोसा नहीं है तो मेरी बड़ी बेटी से पूछ लीज़े कहां पर है अपके बड़ी बेटी अपने सस्राल में एकनाथ शिंदे की भव है वो नाम क्या हो उसका नैनाप्रमोथ शिंदे बुलाई यह उसे हाँ, बाबा मैं इनको नहीं जानता हूँ इन्होंने मेरी बेटा नाथ को क्यो पिंडाट किया है आपको कोई रेंसम कॉल आया? नहीं किसी पर कोई शक्त? मेरा मदलब कोई दोस्ट, दुश्मन, रिष्टेदार जिसने आपके बेटे का किड्नाप करवाया हूँ नहीं, असे तो कोई बात नहीं थी नहीं साह पुर्वा नहीं है अगर यह पुर्वा नहीं है तो अब पुर्वा कहां पर रहे? आपके पादर ने कहा था कि वह उनके टच में नहीं है शायद आप उनके टच में हो नेस, उम्हें पोर्वाक्रें टच्छ में नेएड़ी. कानी साइड लालो, ने वार्दा, तेखो नेना, ऐसा नहीं है कि बुरुआ की मौत का दुख नहीं है, अगर तुम जानती हो कि मैं मजबूर हूं। परण बाबा, ये बग, लेक्च्छर नो कुगा, जो कहा है न, उस बात पर कहा है मरे न, बस. जिस लड़की की लाश जैगड़ गाओं के बाहर मिली थी, वो पुर्वा ही थी, लेकिन क्या वज़य थी, कि वल्लब माने अपनी बेटी पुर्वा को पहचान नहीं देना चाहता था, और उसकी बड़ी बहन नेना भी पुर्वा को पहचानने से मना कर रही थी. क्या नेना और वल्लब माने मजबूर थे या फिर कोई साजिश रच रहे थे? और क्या हुआ था पुर्वा के साथ के उसकी हत्या के बाद उसकी लाश आपतिजनक सिदी में बरामध हुई? नेना शिंदे, वल्लब माने और मृत पूर्वा, क्या इनका कनेक्शन अनन्द की किड्नैपिंग से भी था? पुलिस इन्वेस्टिगेशन में ये सारे सवाल बहुत जल्द उठने वाले थे सर, वो तीनों के नेपर्स अनन्द की किड्नैपिंग के दो दिन पहले से इसी लौज में आके रुके थे लेकिन यहां के मैनेजर नो उनका ID नहीं लिया सर, उनके पास ज़्यादा पैसे नहीं थे वो लोग यहीं किसी मंदिर में आई हुए थे मैंने उनको तीन गद्दे देकर इस्टोर रूम में सोने के लिए बोल दिया बहुत मजबूर लग रहे थे, इसलिए मैंने अलाओ कर दिया केस बनाये तुमारे खिलाब? सॉरी सर, गल्ती हो गई यह सीचीडीवी वर्किंग है? जी सर, यहां पर भी ऊपर भी लगा हुआ है सर, और बाहर साइड में भी है और सारे वर्किंग में है सर जिस दोरान वरुके वेदे, तब से अब तक के CCDV फूटेज दिखा हूँ उनके जी सर मम्मी बस जाना है, प्लीज चोड़ मुझे मैं मम्मी पक्रणी आई मरगी है के तेडी जचन मरो है? यह जए जाले, पॉर लगा है जोट जोट उनका भाव आउ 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 आउ, क्या हुँ हुँ है? आउ आउ, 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 आउ उनसे बरदाफ ने हो रहा है आउ आउ इन्होंने भी तो हिम्मत रखे ना भाव, सब ठीक हो जाएगा, तू समय दे भाव, तू देखना, आम सब की जिंदीगी पदल जाएगी भाव जूम करो पॉस करना है यह लड़की किड्नैपर से बाहर मिल रही है कहीं ऐसा तो नहीं यह लड़की भी किड्नैपिंग में शामिलो यह लड़की भी यही रूगी थी इनके साथ? नहीं सर खिरके शायद यह लड़की भी अनंत किड्नैपिंग में शामिलो इसके बारे में पता करो सर सर जैगर गाउं के पास जिस लड़की की लाश हमें मिली थी उसे वल्लब माने के गाउं या आस पास के गाउं में किसी नहीं किया लेकिन वह लाश वल्लब माने कि बेटी पूर्वा के ही है इसका कोई स्ट्रॉंग इविडेंस तो होना चाहिए सिर्फ एक विटनेस के कहने से के वो पूर्वा है कोर्ड उसके डियने की परमिशन तो देगी नहीं तुमें काम करो जब तक पूर्वा का पोस्ट मोटम रिपोर्ट आता है उसके कॉलेज से उसकी फोटो निकल वाने की कोशिश करो सर आपने तो कभी बाबा को गलत कहने की हिम्मत नहीं की लेकिन मैंने ये नहीं सोचा था कि कि आप भी बाबा की तरह सोचने लगोगी कि अपने वाबाद से मिलने प्राइस प्दा है यह पोचैँ रहा है कि उग्यों गाई अपने बाबाद से मिलने गई ना तो जान खेमार हूँ कि तू जिम्दा आज की तरह ईतो अग्टियू पे या सिंदालाश अरे वा तुझे तो मुंबई में होना चाहिए क्या एक्टिंग करके तू तो बोल जो डायलेग बोलना है वो बोल लेकिन एक्टिंग वही कर जो मैं से कहूं कटपुतली और कर भी क्या सकती तो मारत को ऐसा ही तो होना चाहिए मर्द के हाथ की कटपुतली हाँ बावी मुझे आपके लिए बहुत बुरा लगता है लेकिन मैं आपसे वादा करता हूँ कि एक दिन मैं आपको इस नर्ग से जरू चुटकारा दिलाऊँगा अधित्य अधित्य तुम वादे बिल्कुल नेता होगे तरह करते हूँ एक दिन एक बहुत बड़े नेता बनोगे खिए अधित्य पूरे नेंट्ड्नेपर का कॉल रहा है ता वह पताचला आपका फोन सम्ने सर्वलेंस पर डाल एक पंद्रा लाग रोपाय की डिमांड की गई आपसे अगर अनंद को सही सलामत चाहता है न तो 15 लाग देना होगा अमने आपका फोन टैप भी किया था एक लड़की का फोन आया था आपको यह लड़की हमने के ड्नेपर्स के साथ देगी थी क्या आप जानते हैं से नई मस लड़कियों नहीं आनते हैं आशर के बोल सच जिस पीचियों से अनंद के फादर को रैंसम कौल आया था यहां उस लड़कियों के नेपर से जुला कोई भी क्लू नहीं मिला और आसपास में कोई CCTV कैम्बरा भी नहीं है कि बल्लो भाव हमारे गाव कोई भी आदमी है पुर्भा के पहचान गभाही नहीं देगा वो दूसरे गाव का आदमे था तभी पुलिस आई यहां पर कौन था प्रकाश था प्रकाश को अभी के उठा के अधर लेकिया जा जलो कर हम दस मिनिट में यह सारे सम सॉल्व करने आपको जलो लेट सी काफी थैंक्स आपको बेटा तो बहुत स्मार्ट है थैंक्यू अगर आप बुरा नमाने तो एक बात कहूं हम आपने ग्राइजवेशन करने के बारे में क्या सोचा नेरा मतले पर कि ओनलाइन फॉर्म फिलप कर दीजे ना लक्षमी मैंने बहुत सोचा लेकिन अब पढ़ाए के किताबे नी जिंदेगी को पढ़ने की उम्र बाकी है लेकिन जादा मुश्किल तो इंसानों को पढ़ना है सच कहूं तो जब भी आपको देखती हूं ऐसा लगता है जैसे आ पता है लक्षमी मुझे तुम्हारे साथ बात करना बहुत अच्छ लगता है नेना यहां आले आई मैं आती हूं आज रिके बोल तरफ चलाए कि एक होस्पिटल के बार एक किन्नेपर को देखा गया है जो अपना इलाज कराने वापर पहुंचा है उसी होस्पिटल के पास की बीट्चौकी से कॉल आयता हूँ यह तो होस्पिटल के बार पढ़ा था बेहोस था मैं उसे अंदर लेके आया था और उसका इलाज चल रहा है कौन डॉक्टर उसका इलाज कर रहे हैं सर उसकी हालत बहुत क्रिटकल है लेकिन वह भी कुछ बता नहीं पा रहा है किसके प्रॉब्लम क्या है हमने उसके लेकिन कुणा तो किया ही है ना बच्चे की किड्नैपिंग की है खुद किया या किसी के कहने पर किया है सब एक एकनाथ का नाम इस केस में उस टार्गेट की तरह सामने आया जिस पर निशाना दागना अंधेरे में तीर चलाने जैसा होता है लेकिन कहते हैं कि अंधेरे में चलाए गया तीर भी कभी-कभी निशाने पर जा लगता है और पुलिस इसी संभावना को आजमाने के लिए अनंध की किड्नैपिंग के केस में एकनाथ नाम के इस शक्स की पहचान ढूनने की कोशिश कर रही थी उस किड्नैपर ने किसी एकनाथ का नाम बताया था शायद उनके एकनाथ के कहने पर ही अपके बेटे अनंध को किड्नैप किया आप जानते हैं किसी एकनाथ को एकनाथ? हाँ मैं जानता हूँ एकनाथ को लेकिन वो मेरे बेटे को किड्नैप यो करेगा कौन है वो एकनाथ एकनाथ शिंदे शिंदे कंस्रक्शन का मालिक अभी कुछ नहीं पहले उनकी हाउसिंग सोसाइटी में मैंने एक फ्लैट बुक करवाय था कहीं ऐसा तो नहीं उस फ्लैट की डील के दोरान लें देन में कोई डिस्प्रीव राज जगड़ा हुआ हो नहीं ऐसा गुछ नहीं है बिलकुल क्लीन डील की सर हो सकता है एकनाथ का अपनी पार्टी से और पैसा निकलवाने का कोई हतकंडा हो शिर के जब तक एकनाथ चिंदे के बारे में कुछ पता नहीं करेंगे तब तक इसके बारे में कुछ भी नहीं का जा सकता है एक बार इस एक नाच छिंदे से मिल के देखते हैं कली सी टेम पर आजाना है ठीक है? नमस्ते बाबा तेरे बाबा वल्लब का फून आया था अज तेरी बहुत फिकर कर रहे थे तुमी तो तन नहीं बोला सासलना बाबा कि अब मैं उनकी नहीं आपकी परिशानी हो भाबी आप अपने आपको परिशानी के उबोर भी जब की बाबा तो आपको इस घर की लक्ष्मी मानते हैं बिल्कुल बेटी और बहु हमारे घर की लक्ष्मी ही हो दी है बाबा आपकी सोच आपके नाम से भी उची आज मैं अपने कंस्ट्रिक्शन साइड पे गया तो आपके नाम का नया स्लोगन सोना एक नाथ सबका नाथ मैं हमेशा यह चाहता था कि दुनिया मुझे अपने बेटों के नाम से जाने लेकिना भी तो मैं चाहता हूँ दुनिया मुझे मेरे नाम से जाने लेकिन मैं जहां से भी गुजड़ता हूँ आपका नाम साथ चलता है बाबा ये दुनिया का एकलोधा आसा बेटा होगा जिसे अपनी बाप का नाम नहीं सुआता है अरे अपने काशी जीजा जीसे कुछ सीख कि कैसे अपने फायदे के लिए किसी फो भी अपना बाप बना लिया जाता है बात आता है बहुत जादा मुपट नहीं हो रहे हैं अपनी बेहन के सामने ही अपने जीजा के टांग खीच रहा हूँ नहीं नहीं शूती क्या एना मेरी सालिया नहीं है इसलिए बड़े साले साफ मेरे जूतों बे नज़र रखते हैं क्या बात है साथ? आप लोग यहाँ? ए विडे! मैं मानों से आने की वज़ा नहीं पूछते हैं हमस्कर साथ, एक नाच छिंदे इंस्पेक्टर अजेंग कह रहाने यहाँ, आते हैं राजेश दिख्षित को जानते हैं आप? राजेश दिख्षित? कौन है यहाँ? आपके कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट में एक फ्लैट बुक किया है उन्होंने अडे सर, हमारे कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट में कही सारे लोगों ने फ्लैट बुक किया है यह कौन से राजेश दिख्षित के आप बात करे हो? वही राजेश दिख्षित जिसका बेटा अनंद दिख्षित किड्नैप हो गया है उसका बेटा किड्नैप हो गया है तो? उन किड्नैपर्स में से एक किड्नैपर ने आपका नाम लिया है एकनाथ कहीं आप ही ने तो अनंत को किड़ नहीं करवा है क्या वकवास कर रहे हैं आप देखिए आपको कोई गलत फैमी होगी हम अपने क्लाइंट्स के साथ ये सब नहीं करते लेकिन आपका क्लाइंट सिर्फ एक ही एकनाथ को जानता है जो आप है करगों में एक अजिंग के राने काम करते हैं क्या आप जानते हूं उनको वैसे ही ये दुनिया एकनाथ से फरी हुई है हर दसवे आदमी का नाम एकनाथ है तो आपने कैसे मान लिया कि वो एकनाथ मैं ही हूँ हमने माना नहीं कि हमने सोचा आप से मिलके जान जरूर लेते हैं जान लिया ना आपको गलत फैमी हो गई है में ये सब काम नहीं करता हूँ आई होप कि ऐसा ही हो जरूरत पड़ी तो दुबारा मिलें नैनाद देख बेटा मैंने तुझे जो सिखाया है बस वो याद रख पुर्वा को भूल पर अपने गरस्ती पर देहन दे बेटा नसीब में जो है सहल है अपना भाग के समझ के इतने बड़े खांदान की भू है तो यही तो दुर भागे है बाबा अब कभी नहीं समझे तो आप क्या समझोगे एक बात बता पुरोई थे यह राजेश दिख्षित के बेटे की किड्नैपिंग का क्या चक्कर है कौन राजेश दिख्षित भाव कैसी किड्नैपिक यह समेरे नेटवक से भार है भाव पर नेना तो तेरी नेटवक में आना उजब शब ग्रह गई थी तो अपने बाबा के अब किसी गोर से भी मिली थी यह नहीं भाव मेरे को कुछ मालूम नहीं बहुत तो नहीं है कि नेना ने जबान ना खोलने के लिए तरी जेव गरम करी है इसब आप क्या बोल रहे है भाव अभी तो बोली रहा हूं लेगन अगर मेरे को मालूम पड़ा कि ऐसा कुछ है तो कि आपकोसे डरनी कोई जरोत नहीं किस की बात कर रहे हैं तो आप जानती है मैं किस की बात कर रहा है अरे वह बाप का नाम नहीं सुहाता तुझे, बड़े भाई की बीबी सुहाती है, तादा अगर घंदा गंदा हो तो क्या, सोच भी गंदी हो जाती है, एव मैं तो जनम से गंदा हूँ, देख बिल्ली जब शेर के पिंजरे में होना, तो कुत्तों को शेर नहीं बनना चलिए, जिसके अंदर जानवर ही हो ना, वो बीवी को बिल्ली और भाई को कुत्ता ही समझ सकता है, नसल तो हम दोनों की एक है, लेकन एक बात याद लग, जर जमीन और चौरू के चक्कर में, भाई का दुश्मन मत बनी हो, जबानी नहीं संबल रहे हैं तो जा के शादी कर ले, लेक मैं एकला हम दर्ज मत बनी हो मेरे भाई पर टोरे डूल ये, और फूरानल लमेऽ पटता न, तरेको, इसमिए अपन दो ढूरू को, ट्रेको मैं जर सब्कान का, नहीं मुझे खाना यह नि魚नी खाना मुझे वुजह मुँनी के पेज़ गलता एफ बोला ना चुपचाप खाना का? अगर तु जिन्दा है न तभी तरी कीमत है संजा? खाना का? नहीं मैंने काऊंगा इत्सोडना भासकर नहीं जमेका उसको अपने कांदार सपाती तो? वो अमीर लोग क्या खाते? वो गोल गोल सारा भाजी उसके उपर क्या कहते रहे उसको? पिज़ा? लेकिन मुझे पिज़ा नहीं खाना मुझे हकका नुडल चाहिए हे! सर पे मत चड़ समझा इस हालत में तुझे खाना भी दे रहे न? उतना भी नसीम सान समझा? सर ये रही उस लड़की की पोस्ट मोटम रिपोर्ट जिसकी लाज हमें गाओं के बाहर मिली हत्या गला घोट कर की गई लेकिन हत्या से पहले उसके साथ रेप भी हुआ पाटिल अगर वो लड़की पूरवा ही है तो क्या वल्लब माने का अपनी बेटी के मर्डर और रेप से कोई कनेक्शन होगा? लेकिन सर इतना तो हूई सकता है कि वो इस बारे में जानता हूँ लेकिन बदनामी के डर की वज़े से उसको पैचानने से इंकार कर रहा हूँ सर जिस किनन पर की मौथ हॉस्पिटर में हुईती इसकी पोस्टमर्टम रिपोर्ट सर उसके बॉड़ी में कई जगे की नसे फट चुकी थी नसे फट चुकी थी? हाँ सर और उसके लंग्स भी डेमेज हो चुके थे मैंने उसके केस के बारे में डॉक्टर से बात की सब उनका कहना है कि हो सकता है वो आदमी लंबे समय से कोई ऐसा काम करता हो जा पर सांस प्रेने में तकलीफ होती हो या अबर उसको सांस रोक के काम करना पड़ता हो ऐसा कौनसा काम करता होगा हो कौन देखो नो किकना खुन में रहा है एक बर मालिक को फोन तो करूँ मालिक का फालतु बटाए गया इसको साइड में बटा और तू तिरे काम कर चल सर कहीं उसके काम का कनेक्शन एक नाश चिंदे के कन्स्ट्रक्शन बिजनेस से तो नहीं पॉस्टीबल है शिंदे येस? साब, आनन्द का किड्नैपिंग ही नहीं. एकनाचिंदे ने बहुत कांड कर रखे हैं. कौन बोल रहा है? वो जाने दो, साब. मिल को एकनाचिंदे के एक क्राइम का मालूम है. एकनाचिंदे के रामवाली वाली साइट पर जाहिए. वा महीनों से एक मुर्दात अफ़ान है. क्या रहे हैं आप लोग? कोई भी आपको फोन करके कुछ भी बोलेगा, तो इसका मतला आप मडरर हो जाएंगे? जाएए आप लोग. और जो करना है ना, खर लीजिए. जो करना है, यहीं करेंगे. सेर्च वारंटाइस जगे का हमारे पास. आप बोल विडे. सर, यहां लफ्टा हो गया. यहार साइट में पुलिस आगे लिए. यहार साइट पर सेकड़ों मज़ूर काम करते हैं. उनका आपस में कुछ लफड़ा हुआ होगा और इस कंकाल के बारे में हमें कुछ नहीं पता है. आपको क्या पता है, क्या नहीं, वो हम पता कर लेंगे. मेरे से खाय जारे केच्वय तोन् allen क्या है काम भी हुआ हुआ है कहा हुआ है भाता पो जो जो पाता है। सब पहले अनंत की किडिनेपिंग में एक्णाथ का नाम आना और अब एक्णाथ की कंस्ट्रक्शन साइड पे एक अंकाल का मिलना यह इतिफाक तो नहीं हो सकता जा लेकिन शिरके यह पी हो सकता है एक्णाथ की और अनंत की किड्ञापिंग का कार्ड करने वाला कोई और यह एकनाद की फैमिली के कॉल रिकॉर्ड ने कलवाओ जिस पीसियो से मुझे कॉल आया था वहां पता करने की कोशिश करो कॉल करने वाला को एकनाद से जुड़ा हुआ आदमी तो नहीं है इससे पहले भी इस घर की चौकट पर पुलिस आई है लेकिन हर बार एकनाद शिंदे को सलम ठोक कर चली गई है लेकिन पिछले दो बार वो साला वर्दी वाला यहीं आके आँख दिखा कर चला गया मेरे को कॉन है कॉन है जो उसको मेरी बदनामी की खुराक दे रहा है मुझे मालूम है यह काम घर में बैठे किसी वीवीशन काई है रमाकंत भिड़े सारा शेर तुझे एकनाद शिंदे की वज़े से जानता है सब लोग जानते है कि तू एकनाद शिंदे का राइट है आज मेरे राइट हैंड को लकवा कैसे मार गया रहे कहां सोय था तू जो तेरे पिछवाड़े से पुलिस मुर्दा उखाड कर लेके गई है और तुझे खबर तक नहीं हुई पाउ मुझे खुछ समझ में नहीं आ रहा है बात लीक कहां सोय तेरे कान तू कुट्टे से भी तेज है ना लीक करने वोले कि आहट तक नहीं सुनाई दी तुझे चूक हो गई पाउ यह चूक कितनी महेंगी पड़ सकती यह पता है लोग अपने वफादारों को कुट्टे की तरह पालते लेकिन मैंने तुझे अपने बेटे की तरह पाला पता है क्यों क्योंकि मैं जानता हूँ अपने बेटों को नहीं मैंने भीडियों को जनम दिया है वो बड़ा वाला प्रमोद, खुद को शेर समझता है, उसको अपने बिजनिस दूर रखा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि उसकी पूछ कभी सीधी नहीं होगी, और वो छोटा वाला आदित्या, सलाहरिश चंदर के फोटो कॉपी, उसका इमान, उसके असूल, जहर है अपने धं हो गई है, लेकिन, मेरे धंदे के सीक्रेट्स सिर्फ तू जानता है, तूने तो नहीं, क्या बात देरे भाव, मैं अपना गला कटा सकता हूँ, लेकिन आपसे गद्दारी नहीं कर सकता, कल तक पता करके बता, कौन गद्दारी किया मेरे साथ, चाहे वो सगा हो या सावतेल तू सिर्फ नाम बता दे, बोलने लाइक नहीं छोड़ूगा उसको, जी भाव तू तो प्रमोद आदा खपरी है ना, पुलिस का खपरी कब से बन गया, ये क्या बोल रहे है भाव, भाव मेने सिंदे परिवार का नमक खाया है, लेकिन प्रमोद, उस तो ते मिठाई के लाई होगी, क्यो, बोल, पुलिस को फोन उस ने किया था या, तूने, आई, कहीं ये ऐसा तो नहीं कि तो नहीं बाबा के बॉल पे छखका मा रहा है, भावास मत कर, इस घर के राज को राज रख, नहीं मेरे जिंदगी की मजबुरी है, और यही मेरा गुरूर गी, नेना, कहीं तरह बाप तो बदलाने लह रहा है हमसे, मेरा बाप इस गर की नीब बचाने की लिए रोज अपनी कब खोद रहा है यही तो अपनी कबर कोइ़ खोद रहा है तुमने कौनसी नीब जोड़ी इस वह क्या पता कबर ही खोद रहे हो औरत है औरत बन कर रहे हैं चोरों की बस्ती में जब कोई शरीब भी भागता है तो चोर ये सोचकर चौकनने हो जाते हैं कि कहीं उनके पीछे पुलिस तो नहीं लगी है शिंदे कंस्ट्रक्शन साइट पर मिले स्केलेटन ने शिंदे परिवार के हर सदस्य को ऐसे ही चौका दिया था हर कोई एक दूसरे का चेहरा पढ़ रहा था लेकिन किसकी गठरी में चोर था और किसकी दाड़ी में तिनका ये फिलहाल मुखवाटे में था लेकिन इन चेहरो कि छटनी में सामने आने वाला कोई छुपा हुआ अपरात था सर जो इसकेलेटन शिंदे कंस्ट्रक्शन साइट पे हमें गड़ा मिला था उसकी मौत करीब 6 महीने पहले सर पे हुए वार की बज़े सुभी थी और इसका फ्रैक्शर भी है सर लेकिन 6 महीने पहले किसका कि अपको कॉल आयता उस लोकेशन पर अक्सर एकनाध की बेटी शूुती और उसके पती काशी राओ कोवान अक्ट्व रो है तो हो सकता है सरूुती या काशी राओ में से किसी ना आपको कॉल किया हो और एक बात था ये शुल rapping की जदतर बाते रमाकान्थ भिड़े से हुत यह आपका अदिक फाक बाजकर इंकी तब्हेत बहुत खराब होती जारी हैं हम आपको इस्पताल भी नहीं ले जा सकते हैं पकड़ जाएंगे हम लोग अप दवाई बाली से दवाई ली आईये हैं हुँ आप मैं दवाई ली आती है माजा और परिशे खर्चनों को गीनते के ही पैसे बच्छे आपने पास लेकिन आपको मरता भी तो नहीं देख सकते न माग पैसे एंगे मारे पास इसके बाप से आएंगे और फिरना वन पैसो से मापका अच्छा हस्पताल में इलाज कराएंगे बाओ लेकिन फिलाल के लिए अब दवाई खाल ना है ताइड दवाई ले आए याई ओ मैं दवाई लेकर आती है तो ध्यान रख इनका मैं आती है हेलो ताइड तेन सुन पहा है दादा इतने पैसे तो नहीं है मेरे पास एक काम करो इसमें से जो उल्टी रोपने वाली दवाई है वोई दे दो यह लिजे पचास उता है दानिवाद दादा क्यों आपको मेरी बेहन शूती से क्या काम है आपकी बेहन शूती है कहां पर मेरे को नहीं बता सर आज दोपेट सो घर पर वापस नहीं है उसका फोन भी बंद है लेकिन बात क्या है सर और आप आप तो शूती के पती हैं पताओ का आपकी बीवी का है यही साब, मुझे भी समझ नहीं रहा है कि शूटी कहा है सर अपने बताया नहीं, आप शूटी के बार में जानना क्या चाते है आपकी बेंट शूटी जब भी घर आए या उसका फोन आए उसे कहना हमसे जरूर मिले सर का जाने जो कॉल हमको आया था वो शूटी नहीं करवायों वो सकता है शूटी को अपने बाफ सब्सक्रावलम हो पता करो शूटी का फोन आकरी बार कहां बंदुआता सर यह दवाय का यह दो खाना इस दवाई खाकर फीक हो जाओगे. यह दवा भी आप मुझे बचा नहीं पाएगे. मैं भी ओंगार के तरफ… ऐसा नहीं होगा? ऐसा नहीं होगा? अगर कल्चा हमको फंद्राइड लाग रूपे नहीं में लेना, तो उसको जान से बार दो हमें! जहां से बार दो हमें! किस दून बाद कर रूप? रूप! रूप! तो बच्चे को बाद के क्या होगा? फुट! तो माँना है तो इसके बाद से पैसे मांदा? पैसे आएंगे तभी तो बड़े अस्पटाल में इनका इलाज करा पाएंगे ना? पाणी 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 सर् जिस लोकेशन पर शुरूती का फॉन बंद हुआ मैंने पता कि यह उस एरिया में एकनाशिंदे का एक फार्माउस है वो सकता है शुरूती एकनाशिंदे के फार्माउस में ही हो एकरा इनकाश और भोलिड़ गकनाशक पाणी प्रेट लिजफ पुरागर के रहें? सर्थ, पुरागर अची तरह चान मारूफ, देखो कुछ मिलता है क्या? सर्थ, ये तो शुरूती वो भीड़े के फोड़ोग्राफ से हैं, कि शुरूती के मडर से भीड़े का तो कोई लेना थे? ये तरह नहीं? शुरूती के वो सकता है, लेकिन पहले अनंत की किणनेपिंग, पर शुरूती के साइट पर उस इसकेलेटन का मिलना, और ये शुरूती के बाड़ी का मिलना, इन सब का आपस में कनेक्शन क्या हो सकता है? क्या? क्या? शुरूती का मिल्डर? लेकिन तो नहीं है? ये कैच है? बिड़े का है? बिड़े? अपने घरपों का? बिड़े का क्या? क्या? ये तो बोलती है की काशे की बना जीन नहीं सकती है? काशे को दोका दे का मर गई वो? बाबा, अब पता चला ही है ये भीड़े ही जो तुम्हारे फीट पे चुरा गोप्रा है ये जो कंस्क्शन साइट टाप को स्केलेटन मिला है ना? देखना उसके मडर में भी भीड़े का ही हाथ होगा बिड़े का एड्रस दीजी हमें कि अच्छन साइट बिड़े को नहीं देखा मैंने सार, बिड़े का पौन भी बंद है? बोलो दामोता सर, अ मने आसमए आसपत पुष्टाज कि तो ये पता जड़ा कि शूरूति के पती काशी को फामोस के बाहर देखा गया था सर, हो सकता है काशी को शूरूति भीड़े के अपपर के पार में पता चल गया हो और उस ही ने शूरूति को मारा हो ये एकनाथ के सभी फेमिली मेंबर्स के फोन लोकेशन चेक करो और इस काशिराओ के बारे में भी पता करो होगे ज़ुँ अगे ज़ुँ अगे ज़ुँ अगर अनाथ श्री साइलामत चाहिए तो कल तक ऐसे देतो में अनाथ को कुछ मत करना प्लीज मैं कोशिच करना हूँ में मी बात सुरो मैं मैं हलो है लो है लो है लो हैलो है वहा है क्या हुआ मेरे अनाथ को बोलो क्या हुआ सर जिस पीसियों से आपको कॉल आया था उसकी लोकेशन रामवाडी की है शिरके ये बिड़े भी गायब है और उसका फोन भी बंद है कही ऐसा तो नहीं अनंद की किड्नैपिंग में ये बिड़े ही मास्टर माइंड हो लेकिन से समझना ये भी होगा कि जिस किड्नैपर की मौत होस्पिटल में होई थी उससे जब आपने ये पूछा कि अनंद की किड्नैपिंग किसने करवाई तो उसने एकनाथ का नाम क्यो लिया एकनाथ लेकिन उस किड्नैपर ने सिर्फ एकनाथ बोला शिंदे नहीं बोला हो सकता है वो ये बोलना चाहता हो कि एकनाथ का आजमी या एकनाथ का सेक्रेटरी या फिर ये भी हो सकता है, वो एकनात नहीं, एकनात से संबंद रखने वाले उसके किसी रिष्टेदार का नाम लेना चाहता हो, जैसे एकनात के बेटी, बेटा, नौकर या फिर कोई भी, लेकिन फिलाल हमारा शक्त बिड़े पर इसलिए है, क्योंकि वो गायब है, शिरके कह अनन्त के किड्नैपिंग के किसी राज से भी जुड़ा हो, सर, मैंने शुरूती के पती काशी राव का बेग्राउंड चेक किया, वो एकनात के बिजनेस राइवल के अटेंप्ट के मर्डर के केस में जेल भी जा चुका है, सर, काशी के अलबा एकनात के फैमिली का कोई भी मिंबर उस पामाउस पे नहीं था, जहां पर शुती की लाश मिली थी, और हाँ एक और बात सर, पोस्टमोटम के रिपोर्ट के हिसाब से शुती की मौत गला गोटने से हुई है, और उस दिन दोपर तीन से चार के बिच अस अचिए था, शेरके लेकर आओ उस काशी को, साब, भाव, भाव, हरामाथ, भाव, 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 साब, मैंने शुती को नहीं मारा, तूने मारा या नहीं मारा, यह तो हम तेरे से सच निकलवाई लेंगे, राजेज दिश्चित के बेटे अनंत की किटनैपिंग में क्या एक नाशिंदे का हाथ है, उसे नहीं पता साब, तो नहीं आसा तो नहीं, अपने ससुर को पसाने के यहीं तूने अनंत की किटनैपिं कराई हो, नहीं साब, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, एक बात बता, शुती का बिड़े के साथ अफेर था, यह बात तू पहले से जानता था, नहीं साब, तो फिर एक नाशिंदे के जिस फार्माउस हैं में शुती की लाश मिली, तेर अपनी बीवी शुती को बिड़े के साथ वहाँ देखाओ, साब मुझे फसाया जारा है मेरी बीवी की बटर केस में, मुझे नहीं पता कि मेरी बीवी को बिड़े ने मारा या और किसी ने, साब जब जब में वहाँ पहुचा, साब मुझे लगता है कि एकनाथ नहीं अपनी बेटी को अमरवा है, और अब मुझे पहसा रहा है, एकनाथ अपनी बेटी को क्यो मारेगा, सार क्योंकि शूती मुझे से प्यार करती थी, एकनाथ इस बात से बहुत जड़ता था, अगर तू इतना ही सच्चा है, तो पर साब मुझे जाता तो नहीं पता, लेकिन 6 महीन पहले, लांजा टाउन के एक सरकारी सिविल इंजिनियर, संदीप देशमुक, साब मुझे लगता है कि एकनकाल उसी का है, तो कि संदीप का भिड़े और एकनाथ के साथ बहुत बढ़ा पंगा था, आपके भिड़े ने मारे हमारे शृती को, पहलो से बहकाया है, फिर चांद से बार दिया है, देख लिया, देख लिया कि स्थार को दूट बला रहे थे आप, चांद से मार दूगा भिड़े को देखना, तेरा भी लपड़ा था क्या भिड़े के साथ, बहल, बट खुजली है ने तेरे में, है ना, बोट कोई लिए, दूराट, हड़ा थागो, हरु कोई तेरे जिसा, कमीना, नी उत्ता, सम्झा? ना, अधा, लगजागी, अधा, अधा, जागो, अधा, जागो, अधा, श्मार्णा अधा, अधा, थाउला वड़ाट वड़ाई, बहुजा कोई तेरे में, हरु कर दो ही प्यावक difिण भी लա क्या, तेरे में चक्त कि यह तो लौक है कि सुनिए संदीब देश्मुक का गर यह ना जी सर अच्छा कुछ पता उनका बंद क्यों है सर पता नहीं यह तो छह साथ महिनों से बंद पड़ा है यह संदीब देश्मुक के परिवार के बारे में कुछ जानती हैं आप सर संदीब जी अपनी वाइफ और बेटी के साथ यहां रहा करते थे लेकिन उनकी वाइफ तो काफी टाइम पहले गुजर गई थी और सर बाद में संदीब जी भी लापता हो गया और विचारी उनकी बेटी कुछ समय बाद वो भी अपने किसी रिष्तेदार के आँ चली गई सर इसका मुझे आइडिया नहीं शिर्के हम जब एकनाथ चिंदे के घर गये ते इस लड़की को मैंने उसके घर में देखा था सर यह लड़की तो एकनाथ के घर में नेना के बेटी को टुछिन पढ़ाती है इस लड़की का संधीब देश मुख से क्या रिफ्ता हो सकता है साब ये तो संदीब जी की विर्टी है लक्षमी शिर्के कहीं ऐसा तो नहीं ये लक्षमी एकना चिंदे से बद्दा लेने के लिए या फिर उसको फसाने के लिए कोई प्लान बना रही हो अनत की किड्डैपिंग भी इसी ने कराई और शूती के मडर में भी इसी कहा तो सर मैंने कुछ नहीं किया ठेकिन ये सच है मेरे बाबा को गायब करवाने में उसे एकना चिंदे का ही हाथ है सर मुझे उन पर शक था इसलिए मैं उनके खिलाब सुबू तिकटा करने के लिए वहाँ टीचर की जॉब कर रही थी अगर तुम्हें एगना चिंदे पर शक था तो पुलिस की मदद भी तो ले सकती थी उसकी जासूसी करने की क्या जरूरत थी सर मैं कोई गैर कानूनी काम नहीं कर रही हूँ और ना ही कभी करूंगी क्योंकि मेरे अंदर भी मेरे बाबा का खून है सर मेरे बाबा संदीब देशमोक न्यू कंस्ट्रक्शन में एनोसी देते थे और शिंदे कंस्ट्रक्शन हर काम इलीगल तरीके से करता है आप चाहें तो पता कर सकते हैं, F.I.R की कॉपी मेरे पास भी है, लेकिन पुलिस आज तक उनका पता नहीं कर पाई, तो सर अगर मैंने अपने तरीके से अपने बाबा के गायब होने का राज पता करने की कोशिश की है, तो क्या गलत कर दिया? लक्षमी देशमुक के पिता संदीब देशमुक का मिसिंग केस छे महीने पहले फाइल हुआ था, और तब से संदीब देशमुक का गायब होना एक रहसे ही बना हुआ था, पुलिस ने शिंदे कंस्ट्रक्शन साइट पर मिले कंकाल का डिये ने लक्षमी देशमुक से मैच कर का फैसला किया लेकिन पुलिस उस बच्चे की किड्नैपिंग को भी प्रेरिटी देना चाहती थी जो अब तक किड्नैपर्स की गिरफ्त में था लेकिन उन तक पहुंचने की कोई लीड पुलिस को नहीं मिल रही थी कि दोरे दिलिस की विलड़ की क का लिव तक पहुंचने की की कई लेकिन रoningляется के लेकिनग की की बेस्फें कि दिल खना अवर्स लेकिन नहीं मिल विलोग से नहीं मिल तक कि रवश्प चाहती है से लेकिन पुलिस्टन tule तक की ए क्वैस्वचने की की विलोग्वशनार टून झा